वेलकम फ्रेंट्स, वेलकम इने यूटूब चानल, शिव कंसर्टंसी के यूटूब चानल में आप सभी दरशकों का हर्दिक स्वागत है महाराष्ट्रा के लिए एक गुड़न्यूज में के आए है हम गुड़न्यूज ऐसी है कि अगर आप ये आपको फ्लाट ट्रेंट पे देना है या सेल करना है तो उसके इसमें आपको सोसाइटी से एनोसी लेने के लिए वेट करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी 12 एप्रिल को जो मिटिंग हुआ है उसमें डॉक्टर जितेंदर अवार जो महाराष्ट्रा के हाउसिंग मिनस्टर है उन्होंने ये एनोस्मेंट की है कि इसके आगे आपको सोसाइटी की किसी के लिए परमिशन लेने की ज़रूरत नहीं है अगर आप फ्लाट रेंट पे दे रहें या सेल पे करें नर्मली क्या होता है कि अगर आपको फ्लाट रेंट पे देना है या फिर आपको सेल करना है तो सोसाइटी का परमिशन लेने के लिए बहुत वेट करना पड़ता है और बहुत बाद जो managing committee है वो आपको रुका के रखती है या फिर अगर आपके documents का completion नहीं होता या बाकी किसी case में भी आपको वो लोग hold पे रखते हैं और उस case में फिर आपका bank loan लेने के लिए या फिर जो next processing है उसमें भी delays हो जाते है तो ये clause अभी निकालने के लिए डॉक् हो जाएगा वो डीलेज नहीं होगा secondly कि जो paper के लिए वो लोग रुका के रखते हैं कुछ उसमें charges लेते हैं या बाकी की जो बाते हैं वो होगी नहीं इस case में तो ये सब के लिए गुण्यूज है वो ऐसा कह रहे है कि मुंबई अभी एक big city हो रहा है तो उसमें Cosmopolitan हो गय करती है कि एक specific community को ही वो लोग नोसी देते हैं या फिर कास को prefer करते या फिर vegetarian ही लोग होने चाहिए non vegetarian ही होने चाहिए ऐसे बहुत सारे condition वो लोग रखते हैं और जिसके वज़े से वो लोग नोसी देने के लिए मना कर देते हैं तो यह सारे पर भी रोक थाम लग जाएगा यह सब लगने वाला है नहीं तो इसके लिए नोसी का पार्ट उन्होंने निकाल दिया है और वो यह भी कह रहती कि एस पर बाइलोज नहीं है ऐसा जिकर उन्होंने किया है बट अभी इसमें pros and cons भी है अगर यह decision आया है तो बहुत सारे welfare association ने इसको welcome तो किया है इस decision को लेक के लिए उसको दे सकते हैं तो एसे ही वीडियो के लिए आप हमसे जुड़े रहें और अगर पहली बार हमारे चानल पर आये होंगे तो subscribe करना और bell icon को प्रेस करना ना भूले ताकि नए जितने पी वीडियो आएंगे या नए जितने पी updates रहेंगे वह आपको पहले मिल जा